नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे channel connect on tech पर। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हो, ये है SBI state bank of India का withdrawal form, यानी कि पैसा निकालने का फार्म। तो दोस्तों, आज ये मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप ये फार्म भर सकते हैं और इससे आप पैसा निकाल सकते हैं। तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए आए हो तो उसे सब्सक्राइब कर लेना और आपको वीडियो अच्छा लगे या आपको हेल्पफुल लगे तो उसे लाइक कर देना। तो दोस्तों चलिए बताता हूँ मैं आपको। दोस्तों ये फार्म है, देखिए पैसा निकालने का। आप जब SBI bank में जाएंगे तो उनसे कहेंगे कि भैया मुझे पैसा निकालने का फार्म दे दो, तो वो ऐसा फार्म आपको दे देंगे। अब दोस्तों यहाँ सबसे ऊपर लिखा होता है खाता धारक का नाम, name of the account holders, यानी कि जो जिस नाम से आपका खाता है वो नाम आपको यहाँ लिखना है। आप हिंदी में भी लिख सकते हैं और इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। तो अभी ये मैं एक एग्जांपल बता रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने ये नाम लिख दिया है पवन कुमार के नाम से आपका खाता है या आपका नाम जो भी है आप वो यहाँ पर भर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ दिनांक भरनी है आपको, डेट, जिस दिन आपको पैसा निकालना है उस दिन की आप यहाँ पर डेट भर सकते हैं, तो यहाँ भर दीजिए डेट। अब दोस्तों यहाँ देखिए लिखा हुआ है अकाउंट नंबर। अब दोस्तों यहाँ आपको अकाउंट नंबर लिखना होगा। तो यहाँ पर ये जो ग्यारह अंकों का नंबर होता है, तो अकाउंट नंबर आपकी पासबुक में मेंशन होता है, आप पासबुक में से अकाउंट नंबर यहाँ पर लिख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ लिखा है कृपया मुझे प्लीज़ पे सेल्फ, कितना मतलब रुपीज़ आपको निकालने हैं, कितना रुपया आपको निकालना है वो यहाँ पर लिखा जाएगा। तो यहाँ हमने पाँच हज़ार रुपये लिख दिए हैं। आपको जितना रुपया निकालना है वो आप यहाँ लिख दीजिए। और यहाँ दोस्तों लिखना होगा हमें वर्ड्स में, तो वर्ड्स में आप हिंदी में भी लिख सकते हैं, इंग्लिश में भी लिख सकते हैं। तो हमने फाइव थाउजेंड ओनली लिख दिया, पाँच हज़ार रुपये मात्र हिंदी में लिख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ आपको लिखना होगा फ़ोन नंबर, अपना मोबाइल नंबर, यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर लिख दीजिए। और दोस्तों यहाँ पर है आधार नंबर का ऑप्शन। तो यहाँ पर दोस्तों जब आप अगर पचास हज़ार से ज़्यादा पैसे निकालेंगे तो आपको आधार नंबर भी लिखना होगा। तो फिर यहाँ पर आप अपना आधार नंबर लिख देंगे, जो भी आपका आधार नंबर होगा तो वो यहाँ पर आ जाएगा आधार नंबर। अब दोस्तों यहाँ लिखा है रुपीज़, तो यहाँ जितने रुपीज़ निकालने हैं आपको उतने आप लिख देंगे। पाँच हज़ार रुपये निकालने थे, हमने लिख दिए पाँच हज़ार। और दोस्तों यहाँ लिखा है खाता धारक के हस्ताक्षर, यहाँ पर आपको सिग्नेचर करने होंगे, तो यहाँ अपना साइन कर दीजिए आप, और अंगूठा लगाते हैं तो यहाँ आप अंगूठा लगा देंगे। तो दोस्तों ये तो आपने काम कर लिया। अब दोस्तों पीछे आपको यहाँ पर दो साइन करने होंगे, या आप अंगूठे लगाते हैं तो दो अंगूठे यहाँ पर आपको लगाने होंगे। अब दोस्तों ये फार्म हमारा भर चुका है। अब इस फार्म को आपको पासबुक के साथ देना पड़ेगा काउंटर पे, और पासबुक के साथ काउंटर पे देने पर वो आपका ये फार्म चेक करके और आपको पैसे दे देगा, नकद भुगतान कर देगा। तो दोस्तों ये था, देखिए कितना आसान है SBI का state bank of india का फॉर्म भरना। तो इस तरीके के नए नए फॉर्म मैं आपको बताता रहूँगा। तो चैनल पे नए आए हो तो उसे सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। तो दोस्तों चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक देखते रहिए मेरे channel connect on tech को। Thank you and bye bye.